कांग्रेस नेता राहुल गांधी मंगलवार को एक दिवसीय दौरे पर रायबरेली पहुँचे हैं। यहाँ पहुँचते ही उनको सबसे पहले भारी विरोध का सामना करना पड़ा। लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष बनने के बाद राहुल गांधी पहली बार अपने संसदीय क्षेत्र रायबरेली के दौरे पर मंगलवार को पहुँचे हैं। राहुल गांधी के दौरे से पहले रायबरेली में लगे पोस्टर चर्चा में हैं। रायबरेली में राहुल गांधी जवाब दो के नारे से पोस्टर लगाए गए हैं। इस पोस्टर में उनसे हिंदू हिंसक वाले बयान पर जवाब मांगा गया है। पोस्टर में राहुल गांधी से ये भी पूछा गया है कि आप किस धर्म से हैं, स्पष्ट करो। कांग्रेस पार्टी के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी अपने ही संसदीय क्षेत्र में उनके खिलाफ पोस्टर लगाए गए हैं, वो भी तब जब उनको वहाँ से जीते हुए अभी डेढ़ महीने भी नहीं हुए हैं। राहुल गांधी ने केरल के वायनाड और उत्तर प्रदेश के रायबरेली से जीत दर्ज की थी। हालाँकि उन्होंने वायनाड की सीट अपनी बहन प्रियंका गांधी वाड्रा के लिए खाली कर दी थी और रायबरेली अपने पास रखी। अब रायबरेली में उनके दौरे के दौरान राहुल गांधी जवाब दो के पोस्टर दिखाई दे रहे हैं। इस पोस्टर में राहुल गांधी से पूछा गया है कि क्या आपको अपना बहुमूल्य मत देने वाला रायबरेली का हिंदू मतदाता हिंसक है? साथ ही सवाल दागा गया है कि आप हिंदू धर्म को मानते हैं या नहीं। राहुल गांधी को यह स्पष्ट करने को कहा गया है कि वो किस धर्म के हैं। लोगों ने सांसद से सवाल भी पूछा है कि क्या भविष्य में रायबरेली का हिंदू मतदाता उन्हें गाली खाने के लिए वोट दे। राहुल गांधी लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष बने हैं। पहली बार वो किसी संवैधानिक पद पर बैठे हैं। उन्होंने बतौर नेता प्रतिपक्ष पहले ही भाषण में न सिर्फ़ हिंदुओं को हिंसक बता दिया, बल्कि भगवान शिव को लेकर भी गलत बयानबाजी की। उधर राहुल गांधी लगातार डैमेज कंट्रोल में लगे हुए हैं और उन्होंने रायबरेली के चुरवा हनुमान मंदिर में पूजा अर्चना की है। इस दौरान उन्होंने गले में भगवा साफा लगा रखा था और तिलक भी लगाया हुआ था। बलिदानी अंशुमान सिंह की माँ से भी उन्होंने मुलाकात की। बताया जा रहा है कि लोकसभा में हुई फजीहत के बाद वो ये सब डैमेज कंट्रोल के लिए कर रहे हैं। अपने रायबरेली प्रवास के दौरान राहुल गांधी अधिकारियों से भी मुलाकात कर अपने संसदीय क्षेत्र में चल रहे विकास परियोजनाओं की समीक्षा भी करेंगे। बताया ये भी जा रहा है कि राहुल गांधी रायबरेली एम्स भी जा सकते हैं। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने सदन में कहा था, जो लोग अपने आप को हिंदू कहते हैं, वे 24 घंटे हिंसा और नफरत करते हैं। आप हिंदू हो ही नहीं। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खड़े होकर विरोध किया था। उन्होंने कहा था कि पूरे हिंदू समाज को हिंसक कहना गंभीर विषय है, जिस पर राहुल गांधी ने पलटवार करते हुए कहा था कि बीजेपी और नरेंद्र मोदी पूरा हिंदू समाज नहीं है। राहुल गांधी को रायबरेली चुनाव में छह लाख सत्तासी हज़ार वोट मिले थे। यहाँ से पहली बार उनकी माँ सोनिया गांधी ने जीत दर्ज की थी, जो अब राज्यसभा सांसद हैं। राहुल गांधी ने भाजपा के दिनेश प्रताप सिंह को तीन लाख नब्बे हज़ार मतों से मात दी है। रायबरेली से सोनिया गांधी पाँच बार और इंदिरा गांधी तीन बार सांसद रही हैं। मात्र तीन बार ही यहाँ से विरोधी दलों को कामयाबी मिली है।